दोस्तों, यादों के रूहानी किस्से में शुरू करते हैं आज का किस्सा। 1971 में एक फिल्म बन रही थी जिसका नाम था ये सिलसिला है प्यार का। इस फिल्म में म्यूजिक था Ravindra Jain जी का और Ravindra Jain जी ने इस फिल्म में दो गाने लिखे भी थे और उनको रिकॉर्ड भी किया था। पहला गाना रिकॉर्ड किया था Bollywood singer मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ में। गाने के बोल थे, माना के तेरे होंठ मेरा जाम नहीं है, तू मेरे लिए प्यार का पैगाम नहीं है। ये गाना रफ़ी साहब की आवाज़ में रिकॉर्ड हो गया था, लेकिन ये गाना रफ़ी साहब की आवाज़ में आज तक सुनने को नहीं मिला है। लेकिन Ravindra Jain जी की आवाज़ में इस गाने का मुखड़ा है जो मैं आप सबको सुनाना चाहता हूँ।
माना के तेरे होंठ मेरा जाम नहीं है, तू मेरे लिए प्यार का पैगाम नहीं है। दिल फिर भी तेरी चाह में जलता ही रहेगा, ये सिलसिला है प्यार का चलता ही रहेगा।
तो दोस्तों, इस तरह से ये गाना रिकॉर्ड हुआ, लेकिन ये गाना कभी किसी फिल्म में यूज़ नहीं हो पाया और रफ़ी साहब का गाया हुआ ये गाना अब किसके पास है, है भी कि नहीं, ये कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि अब Ravindra Jain जी भी इस दुनिया में नहीं रहे। उसके बाद फिल्म ये सिलसिला है प्यार का के लिए किशोर दा की आवाज़ में एक गाना रिकॉर्ड किया गया जिसके बोल थे, बहुत फेमस गाना है, ghungroo ki tarhan बजता ही रहा हूँ मैं। इस गाने की रिकॉर्डिंग का भी एक अलग किस्सा है। उन दिनों में किशोर दा बहुत बिजी हुआ करते थे और उनकी डेट्स नहीं मिला करती थीं। Ravindra Jain जी भी उनसे ये गीत गवाना चाहते थे, लेकिन कुछ बात बन नहीं पा रही थी। तब एक दिन किशोर दा को किसी ने कहा कि एक नया लड़का आया है, नाम है Ravindra Jain, वो आपसे एक गीत रिकॉर्ड करवाना चाहता है। तब किशोर दा बोले कि ठीक है, उनसे बोलो मैं कल सुबह रिकॉर्डिंग स्टूडियो पहुंच जाऊंगा। और अगले ही दिन बॉम्बे लैब स्टूडियो में किशोर दा सुबह 9 बजे पहुंच गए। उस टाइम तक सिर्फ Ravindra Jain जी ही स्टूडियो पहुंचे थे, उनके म्यूजिशियन भी नहीं आए थे। तब Ravindra Jain जी ने किशोर दा से कहा कि किशोर दा, आप तो बहुत जल्दी आ गए, अभी तो मेरे म्यूजिशियन भी नहीं आए हैं। लेकिन किशोर दा बोले कि कोई बात नहीं, मुझे बस गाने का मुखड़ा सुना दो। तब Ravindra Jain जी ने गाने का मुखड़ा सुनाया, ghungroo ki tarhan बजता ही रहा हूँ मैं, कभी इस पग में कभी उस पग में। ये गाना जैसे ही किशोर दा ने सुना तो उनको बहुत पसंद आया और उन्होंने इस गाने को रिकॉर्ड किया। अब गाना रिकॉर्ड होने के बाद अब दोनों गाने रिकॉर्ड हो चुके थे, रफ़ी साहब का भी और किशोर दा का भी। लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि फिल्म ये सिलसिला है प्यार का बन नहीं पाई और एकदम बंद हो गई।
उसके बाद ये गाने ऐसे ही पड़े रहे, लेकिन किशोर दा का गाया हुआ गाना एक दिन शशि कपूर जी के कानों में पड़ा और उनको ये गाना बहुत पसंद आया और साथ ही साथ फिल्म के हीरोइन मुमताज़ जी को भी ये गाना बहुत पसंद था। तब शशि कपूर जी और मुमताज़ जी के कहने पर इस गाने को फिल्म chor machaye shor में रखा गया, लेकिन फिल्म chor machaye shor में इस गाने की कोई सिचुएशन थी ही नहीं। तब सिचुएशन क्रिएट की गई और जब शशि कपूर जी जेल में होते हैं और रात में उनकी आंख खुलती है तो उनको चारों तरफ घुंघरू नज़र आते हैं, तब इस गाने को वहां पर ऐड किया गया और ये काफ़ी पॉपुलर भी साबित हुआ। यहाँ तक कि खुद किशोर दा ने भी अपने पसंदीदा गीतों में इस गाने को रखा है। तो इस तरह से रफ़ी साहब का गाना आज तक यूज़ नहीं हो पाया और किशोर दा का गाना एक बेहतरीन फिल्म में यूज़ हो पाया। बस यही था आज की वीडियो में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए। Thank you very much. कुछ।